आज हम लेकर के आएं आप सब के लिए फिर से एक प्रोब्लम का सेलूसन जिसकी विए से हर कोई बंदा परिशान होता है हर कोई कहता है कि यार ये क्या समस्या हो गया नई समझ में आने के कारव बंदा परिशान हो जाता है कि कैसे करें क्या करें तो आज हम उस चीज के बारे में आपसे डिसकस करेंगी जिसे की आपको देख के समझ के यह चीज परिसानी आपका दूर हो जाएगा यह आप खुद ठीक कर सकते हैं किसी मेकेनिक किसी टेकनिक सिल की जरूरत नहीं परेगी दोस्तों यह है हमारा से यहां से पीछे से पेपर फाड़ता है कभी आगे से फाड़ेगा कभी यहां से फाड़ेगा तो इसका परिसानी क्या है यह क्यों फाड़ता है आज हम इसके बारे में बात करेंगे जिससे कि आपको यह वीडियो देखके आपको परिसानी दूर कर लेंगे और किसी में कह ठीन नट और ये इन तीनों को खोल धेना है इसके अंदर इस में निलुकल है इसको खुलने के बाद ये ये हिस्सा जो आपका बाहर निकल आएगा और इसके बीच में किस प्रिंग होता है है उसimusa को आपको क्या करना है कि बस इसी जी को आपको निकाल के थोरा सा छोटा कर लेना है हूं कैसे का नहिता दिखाते हैं है तो देखिए इसको आप जिना से एक 16ermaid一个 इसको क्या करना है आपको की जह प्लेट फंद रहा है तो इसको खोलके और इसको इतना सा कटवा लेना है यह काटके फिर इसके अंदर डालके फिर सेट करना है फिर सेट करके चलाए तो यह चीज प्रिशानी आपका दूर हो जागा यह पेपर फारने का अगर फिर भी नहुत हुआ तो यह इतना काटे दूसरी बार में इसको घुमागा फिर यहां से काट कम होने के कारण से यह तो कम हो जाता है लेकिन स्प्रिंग जो अंदर का है हमारा वो उतना का उतना ही रहता है इस वज़े से यह फारना शुरू हो जाता बीच से यहां से तो इसलिए इसको आप छोटा करके लगाईए उसके बाद फिर देखिए आपको कोई समस्या नहीं बस इसको खोल के स्प्रिंग छोटा कर दिये उसे फिस्टे कर दिये फिर चलाए कोई दिक्कत नहीं आएगा और एक ध्यान रहे कि जब भी स्प्रिंग लगाए तो डाई के बीच वीच में लगना चाहिए इस तरह से अंदर इस तरह से यहां पर बीच वीच अगर आपका स आसी वीडियों देखने के लिए हमारे चनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूरू करें